हेलो friends, मैं प्रियंका अपने चैनल RecipeRecipe में आपका स्वागत करती हूँ। friends, आज मैं आप लोगों के लिए strawberry ice cream की रेसिपी लाई हूँ, वो भी बिना strawberry के। friends, आज मैं आप, आप लोगों को बताऊंगी कि कैसे हम बिना strawberry के किसी भी मौसम में strawberry ice cream बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने अंडे, फूड कलर, एसेंस या फिर प्रिजर्वेटिव का इस्तेमाल नहीं किया है। friends, ये आइसक्रीम देखने में जितनी क्रीमी, रिच और टेस्टी लग रही है, खाने में उससे भी ज़्यादा मज़ेदार है। friends, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं इसमें आपसे बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स शेयर करूंगी, जो कि एक रिच और टेस्टी आइसक्रीम बनने के लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए friends, recipe की शुरुआत करते हैं। strawberry ice cream बनाने के लिए मैंने जो सामग्रियाँ ली है उसमें अमूल फ्रेश क्रीम लिया है दो कप। आप किसी भी ब्रांड की डेयरी या नॉन डेयरी whipping cream ले सकते हैं, मार्केट में ये ईजिली अवेलेबल है। क्रीम को व्हिप करना है, इसलिए क्रीम फ्रिज की ठंडी की हुई होनी चाहिए, एकदम चिल होनी चाहिए। अगर क्रीम ठंडी नहीं होगी तो हमें क्रीम को व्हिप करने में बहुत ज़्यादा परेशानी होगी। कंडेंस्ड मिल्क है थ्री फोर्थ कप। कंडेंस्ड मिल्क भी आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, बाज़ार में ये आपको आसानी से मिल जाएगा। कंडेंस्ड मिल्क आप घर में भी बना सकते हैं। इसी के साथ मैंने लिया है strawberry क्रश, जो कि हाफ कप है। ये आपको मार्केट में किसी भी ब्रांड का मिल जाएगा। अगर आप क्रीम की मात्रा आधी ले रहे हैं, यानी कि एक कप ले रहे हैं, तो आपको कंडेंस्ड मिल्क और strawberry क्रश की मात्रा भी आधी करनी पड़ेगी। सबसे पहले हमें क्रीम को व्हिप करना है। इसके लिए मैंने एक बड़े बर्तन में ढेर सारे आइस ले लिए हैं। इसके ऊपर से मैं एक दूसरा बोल रख देती हूँ, इसी में मैं क्रीम को व्हिप करूँगी। क्रीम के नीचे आइस बेड लगाने से क्रीम आसानी से व्हिप हो जाती है। क्रीम को व्हिप करने के लिए मैं इलेक्ट्रिक बीटर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो विस्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर बीटर को हाई स्पीड में चला रही हूँ। ये क्रीम जैसे जैसे व्हिप होगी वैसे वैसे ये वॉल्यूम में डबल होती जाएगी। देखिए friends, क्रीम धीरे धीरे फ्लफ़ी होती जा रही है। लगभग तीन से चार मिनट हो गए हैं, हमें क्रीम को इतना ही व्हिप करना है, हमें इतनी ही थिक क्रीम चाहिए। अब हम और क्रीम को व्हिप नहीं करेंगे। अब मैं इसमें कंडेंस्ड मिल्क डाल देती हूँ, साथ ही इसमें strawberry क्रश भी डाल दे रही हूँ। मैं एक स्पैचुला से कंडेंस्ड मिल्क और strawberry क्रश को क्रीम में फोल्ड करके मिला रही हूँ। इन दोनों को क्रीम में अच्छे से मिलाना ज़रूरी है, नहीं तो ये दोनों क्रीम के नीचे जाकर बैठ जाएंगे। इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ी देर के लिए इलेक्ट्रिक बीटर भी चलाऊंगी। हमें यहाँ बीटर को बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है। strawberry आइसक्रीम का मिक्सचर बनकर तैयार है। अब मैं इसे एक एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। कंटेनर के ऊपर एक एल्युमिनियम फॉइल लगा देती हूँ। इसके ऊपर से मैं ढक्कन को लगा दूंगी। आप एल्युमिनियम फॉइल की जगह बटर पेपर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आइसक्रीम में आइस क्रिस्टल बनने से रोकते हैं। याद रखिएगा friends, हमें जिस भी कंटेनर में आइसक्रीम सेट होने के लिए रखना है वो एयर टाइट ज़रूर हो। अब मैं कंटेनर को तीन से चार घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दूंगी। तीन से चार घंटे के बाद मैं इसे निकालकर आइसक्रीम को फोर्क या फिर बीटर की मदद से अच्छे से मिलाऊंगी। ऐसा करना ज़रूरी है। ये प्रोसेस हम दो बार अपनाएंगे। ऐसा करने से आइसक्रीम में आइस क्रिस्टल नहीं बनते हैं। चार घंटे हो चुके हैं, मैंने फ्रीज़र से आइसक्रीम को निकाल लिया है। आइसक्रीम अभी पूरी तरह से नहीं जमी है।
मैं इसे फोर्क की मदद से अच्छे से मिला देती हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर विस्क, बीटर या फिर ब्लेंडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं वापस कंटेनर पर एल्युमिनियम फॉइल और इसकी लिड लगाकर फिर से मैं इसे फ्रीज़र में तीन से चार घंटे के लिए जमने के लिए रख दूँगी। तीन से चार घंटे के बाद मैं फिर से यही प्रोसेस अपनाऊँगी। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, इस प्रोसेस से आइसक्रीम में आइस क्रिस्टल्स नहीं बनते हैं, इसलिए ये प्रोसेस आप जितनी बार अपनाइएगा आइसक्रीम उतना ही क्रीमी और स्मूथ टेक्सचर वाला बनेगा। दूसरी बार मैं ये प्रोसेस अपनाने के बाद मैं आइसक्रीम को ओवरनाइट सेट होने के लिए फ्रीज़र में छोड़ दूंगी। ऐसे आइसक्रीम आठ से दस घंटे में अच्छे से सेट हो जाती है। मैंने रात भर आइसक्रीम को फ्रीज़र में सेट होने के लिए छोड़ दिया था। ये देखिए फ्रेंड्स, आइसक्रीम कितने अच्छे से सेट हुई है। अब मैं आइसक्रीम को स्कूप आउट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, आइसक्रीम कितने अच्छे से स्कूप आउट हो रही है। मैंने स्कूपर को गर्म पानी में डिप नहीं किया है, फिर भी ये इतने अच्छे से स्कूप आउट हो रही है। मैं आइसक्रीम को सिल्वर कलर के शुगर बॉल्स और स्ट्रॉबेरी क्रश की प्यूरी से गार्निश कर रही हूँ। आप जैसे चाहे वैसे गार्निश करें। तो लीजिए फ्रेंड्स, strawberry आइसक्रीम बनकर रेडी है। फ्रेंड्स, है ना ये कमाल की रेसिपी। आप बिना मौसम के भी, बिना स्ट्रॉबेरी के भी आप स्ट्रॉबेरी क्रश के साथ ये स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बना सकते हैं। फ्रेंड्स, ये स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बहुत ही टेस्टी बनी है। ये बाज़ार के भी आइसक्रीम से बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। आप इस स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम को एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।